Malayalam movie और इसके थ्रिलर मूवीज़, मतलब इस साल पता नहीं कितना मैंने मलयालम थ्रिलर मूवीज़ देखा और सबके सब इतना अच्छा है कि क्या ही बताऊँ। मतलब वो कहते हैं, लोग अक्सर यूट्यूब के अंदर ये सर्च करते रहते हैं कि Malayalam thriller movies, Malayalam Malayalam suspense movies ये देखने के लिए, और ये वर्थ है क्योंकि रिसेंटली मैं एक और मूवी देखा जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर रिलीज़ किया गया है हिंदी डबिंग के अंदर। वैसे फिल्म जो है बहुत दिन पहले ही रिलीज़ किया गया था, लेकिन हिंदी डबिंग में या फिर सबटाइटल के साथ मेरे नज़दीकी किसी भी theatre पर रिलीज़ नहीं किया गया। मैं बात कर रहा हूँ फिल्म Kishkindha Kaandam के बारे में। अब क्या है ये मूवी, क्या इसका मतलब ब्रिलियंसी है, उसी के बारे में बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले welcome to Movie Dairy, मैं हूं सुखेंदु। तो फिर ज़्यादा देर ना करते हुए आइए आगे बढ़ते हैं। मैं इस फिल्म का अगर तारीफ़ करना शुरू करूं तो कहीं पर ख़त्म नहीं किया जा सकता। वो इसलिए क्योंकि ये फिल्म एक ऐसी फिल्म है ना कि मतलब आपने दृश्यम देखा है, दृश्यम को माना जाता है कि मलयालम सस्पेंस मूवी का जो जॉनरा है उसके अंदर बेस्ट है। आप अगर ये मूवी ध्यान से देखेंगे, अगर आपको एक स्लो बर्न थ्रिलर पसंद है तो आपको ये मूवी उससे भी कहीं ज़्यादा अच्छा लगने वाला है। मैं ये दावे के साथ कह रहा हूँ, उससे भी ज़्यादा अच्छे लग, अच्छा लगने वाला है। अगर देखिए इसके कहानी के बारे में मैं छोटा करके कहूँ तो कहानी कुछ इस प्रकार है कि एक आदमी है जिसका रिसेंटली शादी होता है, उसके पास एक आर्म्स है, लाइसेंस्ड आर्म। अब जो पॉलिटिकल सिचुएशन है उसकी वजह से ये जो लाइसेंस्ड आर्म है ये जमा करना पड़ेगा पुलिस स्टेशन के अंदर। अब इसके आगे क्या होगा इसके बारे में अगर मैं ज़रा सा भी कहूँ तो स्पॉइलर हो जाएगा, तो मैं ये नहीं चाहता कि स्पॉइलर हो जाए, तो आप जाकर देखिए ये film. It's a mind blowing movie, mind blowing movie. मतलब क्या नहीं है इस फिल्म के अंदर। इस सबसे पहले अगर मैं इसकी कहानी मतलब जो स्क्रीन प्ले है इसके बारे में अगर बात करूं, स्क्रीन प्ले इतना अच्छा है। देखिए एक चीज़ के बारे में मैं कह देना चाहता हूँ कि ये कोई मांस मसाला वाला मूवी नहीं है, ये एक स्लो बर्न्ड मूवी है। और जैसे कि मलयालम स्लो बर्न थ्रिलर के अंदर होता है, ये बिल्कुल वैसा ही एक मूवी है। लिखाई बहुत अच्छा है इस फिल्म का। और इस फिल्म का जो स्क्रीन प्ले है इसकी खासियत ये है कि यहाँ पर मतलब देखिए थ्रिलर मूवीज मूवीज़ के अंदर अक्सर क्या होता है कि आपसे इंफॉर्मेशन छुपाया जाता है ताकि वो एंड में रिवील किया जा सके। और ये जो है अक्सर लोग स, मतलब समझ रहे होते हैं कि हमसे ये कुछ चीज़ें छुपाया जा रहा है, हम लास्ट में जाकर इसको ज़रूर देखेंगे। लेकिन यहाँ ट्रीटमेंट ऐसे किया गया है कि आप ये कहीं पर भी सोच नहीं पाएंगे कि यहाँ पर चीज़ों को छुपाया जा रहा है। आप ये देखेंगे कि आपको सब कुछ ही बता दिया गया है, लेकिन जब इस फिल्म का क्लाइमैक्स आता है और धीरे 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 जब चीज़ें रिवील होता है तब आप सोचते हैं कि अरे ये क्या कहाँ से आ गया। मतलब कि देखिए यहाँ पर जो एंडिंग है, जो क्लाइमैक्स है, वो बहुत ज़्यादा शॉक वैल्यू प्रोवाइड करता है।
एक साथ में ऐसा नहीं, ये धीरे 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 रिवील होता है और धीरे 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 आपको शॉक देना शुरू करता है। मतलब कि यहाँ पर जो है स्लो पॉइजन तरीके का है ये चीज़ क्लाइमैक्स के अंदर। और एक चीज़ है कि यहाँ पर जो नरेशन है, मतलब इसी जो चीज़ मैंने अभी कहा कि आपको सभी चीज़ रिवील नहीं किया जाता है, ये आप सोच भी नहीं पाएंगे, और इस चीज़ को किया जाता है जिस नरेशन के द्वारा, वो नरेशन काफ़ी ब्रिलियंट है। मतलब जिसके पॉइंट ऑफ व्यू से ये कहानी बताया जा रहा है, अगर वो उसको खुद नहीं मालूम तो आपको कैसा, कैसे पता चलेगा। तो यहाँ पर वही चीज़ यहाँ पर क्रिएट करने की कोशिश की गई है कि आप सोच ही नहीं सकते किस तरह से इस फिल्म को डिजाइन किया गया है। यहाँ पर फिल्म जो है वर्ल्ड बिल्डिंग करने में यहाँ पर थोड़ा सा वक्त लेता है। यहाँ पर जो इमोशनल एस्टैब्लिशमेंट है काफ़ी काफ़ी बढ़िया है। इमोशनल, इमोशनल क्वेश्चन को बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर दिखाया गया है। और देखिए एक चीज़, अगर आपको एक सस्पेंस थ्रिलर मूवी अगर आप देख रहे हैं, उसके अंदर कोई शॉक वैल्यू अगर मेकर्स आपको देना चाहते हैं तो यहाँ पर इमोशनल जो बेस है उसको बहुत स्ट्रांग रखना पड़ेगा, तभी जाकर आपको शॉक वैल्यू महसूस हो सकता है। और यहाँ पर इस चीज़ को बहुत ही ब्रिलियंटली किया गया है। आप जो है धीरे-धीरे इस फिल्म के अंदर घुसते चले जाते हैं। जो बार-बार मैं शॉक वैल्यू की बात ही कर रहा हूँ, तो धीरे-धीरे जब चीज़ें रिवील होते हैं आप इसके अंदर इनकॉर्पोरेट होते चले जाते हैं। यही इस फिल्म की खासियत है। यहाँ पर जो है आपको माइथोलॉजिकल रेफरेंस भी देखने को मिल जाएगा, आप सोच ही सकते हैं क्योंकि फिल्म का नाम है kishkindha Kaandam, तो यहाँ पर जो है माइथोलॉजिकल रेफरेंस तो ज़रूर रहेगा, रामायण से रेफरेंस ज़रूर रहेगा। इसी चीज़ को बहुत अच्छी तरीके से इनकॉर्पोरेट किया गया है। साथ ही साथ अगर मैं परफॉर्मेंस की बात करूं तो परफॉर्मेंस इज ब्रिलियंट। सभी ने, सभी कलाकारों ने बहुत ही अच्छी तरीके से परफॉर्म किया है, फिल्म को मतलब चार चांद लगा दिया है। तो ये जो एक फिल्म है, फिर से कह रहा हूं, ये एक मासी फिल्म बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन जिन लोगों को सस्पेंस थ्रिलर देखना पसंद है, जिन लोगों को स्लो बर्न थ्रिलर मूवी देखना पसंद है, उनके लिए this is a ideal movie. ज़रूर देखिए इस फिल्म को। अगर आपने देखा है तो ज़रूर comment करके बताना आपको कैसा लगा। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और दोस्तों के साथ share भी जरूर कर दीजिए। Thank you. जय सिनेमा।